गाल लब, आँखें चेहरा, कद बदन जुल्फें, आईना भी हैरत में है, क्या चाहे क्या न चाहे। खुद ऊपर वाले को फक्र होता होगा अपनी लाजवाब रचना पर। ऐसी ही खूबसूरती की मल्लिका हैं जयपुर की महारानी गायत्री देवी, जिन्होंने अपनी बढ़ती उम्र को भी सौंदर्यता पर हावी न होने दिया।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर दिव्या और वेलकम करती हूं आपका आपके फेवरेट प्रोग्राम Beauty Mantra में। दोस्तों, हमारी ज़िंदगी में कई मौसम आते हैं, बचपन, जवानी और एक मौसम होता है बढ़ती उम्र का, जिसमें हमें सामना करना पड़ता है कई सारी प्रॉब्लम्स का, और उनमें से एक प्रॉब्लम होती है Wrinkles यानी झुर्रियों की। दोस्तों, क्या natural तरीकों से झुर्रियों से छुटकारा पाया जा सकता है? आज इसी के बारे में हम चर्चा करेंगे हमारे एपिसोड में। तो चलिए वेलकम करते हैं डॉक्टर Sumita Prajapati जी का। Welcome doctor.
Thank you.
Sumita ji, जो हमारा आज का एपिसोड है वो डेडिकेटेड है एंटी एजिंग के ऊपर। तो मैं जानना चाहूँगी कि एंटी एजिंग यानी झुर्रियों से छुटकारा क्या natural तरीकों से पाया जा सकता है?
श्योर, क्यों नहीं।
आ, इसके बारे में हम और भी बात करेंगे, मगर इससे पहले हम लेंगे दर्शकों का एक सवाल।
मैं शेफाली गड़ेकर बात कर रही हूँ। मैं हमेशा आपका Beauty Mantra प्रोग्राम देखती हूँ, लेकिन आजकल जो मार्केट में प्रोडक्ट मिलते हैं एंटी एजिंग के, तो वो यूज़ करने के बाद भी कुछ उसमें इफ़ेक्ट नहीं आता है। तो ऐसा कोई प्रोडक्ट है जिसकी वजह से हम लोग साइड इफ़ेक्ट भी ना हो और घर में बैठ के कर सकें?
इसका रीज़न है कि इंटरनल प्रॉब्लम, सिर्फ बाहर से लगाने से एंटी एजिंग इफेक्ट नहीं आता है।
हम्म,
Ayurveda एक ऐसा शास्त्र है जिसमें कि अलग से रसायन, वाजीकरण और कायाकल्प के बारे में बहुत डिटेल में जानकारी दी गई है।
हम्म, जी।
और इसमें चरक संहिता नाम का जो ग्रंथ है उसमें अलग से चैप्टर्स है कि जिसमें आप रिजुविनेट कैसे कर सकते हैं अपने शरीर को, या वाजीकरण प्रयोग कैसे आपकी सेक्सुअल पोटेंसी बढ़ाने के लिए कर सकते हैं, या कंप्लीटली आप अपना कायाकल्प कैसे कर सकते हैं natural तरीकों से, ये सब डिटेल में Ayurveda में बताया गया है।
हम्म, जी।
और इसके अंदर अलग-अलग प्रकार के डाइट के खाने में आप क्या-क्या चीज़ें, जैसे उड़द है, चावल है, अ, मूंग की दाल है, गाय का घी है, ये सब चीज़ें अगर आप रेगुलर बेसिस पे यूज़ करते हैं, मीठे फल है, आंवला है, आंवला सबसे बेस्ट रस-, रसायन Ayurveda में माना गया है।
हम्म, जी।
फिर कुछ वनस्पतियाँ ऐसी है, गोखरू, गुड़ुची, शतावरी, अश्वगंधा, ये सब दवाइयाँ आपको यंग रहने में मदद करती है। और साथ में हमारे शरीर के जो daily wear and tear tissues के होते हैं या सेल्स जो रिपेयर होना चाहिए, उन सेल्स को अगेन रिजुविनेट या रिपेयर करने का काम करती है।
That's really interesting. मतलब आपने बताया है कि जो झुर्रियाँ हैं वो सिर्फ और सिर्फ एक्सटर्नली अपीयरेंस नहीं है, उसका इंटरनली भी कोई प्रॉब्लम हो सकता है।
हाँ,
तो आई थिंक जो हमारे व्यूअर हैं उन्हें भी इसका जवाब मिल गया होगा। हम बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ।
मैं अश्विनी विर्डीकर, अ, मैं आपका Beauty Mantra ये प्रोग्राम रेगुलर देखती हूँ। मुझे यही पूछना था कि एंटी एजिंग के लिए कोई क्रीम जो घरेलू उपाय हो वो कुछ बता सकते हैं तो अच्छा होगा।
natural तरीका बहुत ही सिंपल है। एंटी एजिंग या जो Wrinkles के प्रॉब्लम्स है वो मोस्टली आपके शरीर में वायु तत्व यानी वात का अधिकता, यानी वात जब ज़्यादा बढ़ता है तो आपकी स्किन का natural मॉइस्चर चला जाता है और आपकी स्किन ड्राई होने लगती है।
हम्म,
तो इस चीज़ में आपको ध्यान रखना है, अगर आपकी स्किन ड्राई है या आपको थोड़े-थोड़े Wrinkles या लाफिंग लाइंस आना शुरू हो गई है तो आप वातवर्धक चीज़ें अवॉइड करिए।
हम्म,
जैसे कि मैं हमेशा बताती हूँ, फर्मेंटेड फूड या heavy beans, left over food, aerated drinks, ये सब चीज़ें अवॉइड करिए।
alkaline foods की तरफ हमें ज़्यादा बढ़ना चाहिए।
और दूसरा, सलाड्स अवॉइड करिए।
हम्म, सैलेड्स,
ये बहुत ही शॉकिंग लगता है बहुत लोगों को सुनने के बाद।
क्योंकि हम हमेशा कहते हैं कि आप सैलेड ज़्यादा खाइए, सैलेड ज़्यादा खाइए।
करेक्ट। जैसे मैं, अ, यूएस में, कनाडा में जाती हूँ और मेरे पास ज़्यादा से ज़्यादा जो पेशेंट्स आते हैं वो Wrinkles का प्रॉब्लम लेके आते हैं।
हम्म,
क्यों? क्योंकि वहाँ के जो लोग हैं उनको Wrinkles का प्रमाण बहुत ज़्यादा है हमारे इंडियन कंपैरिजन में, क्योंकि वो लोग सैलेड का बहुत ही ज़्यादा यूज़ करते हैं।
हम्म,
हर एक चीज़ में वो लोग ज़्यादा क्वांटिटी में सैलेड खाते हैं। और Ayurveda में हम लोग ऐसा मानते हैं कोई भी रॉ वेजिटेबल्स या रॉ सलाद अगर आप ज़्यादा मात्रा में यूज़ करते हो तो आपके शरीर में गैस ज़्यादा प्रोड्यूस होती है और यही गैस आपका वायु बढ़ने से आपके शरीर का मॉइस्चर निकाल देती है और आपकी स्किन ड्राई करती है।
ओके।
इसलिए ज़्यादा सलाद खाने की वजह से आपको Wrinkles का प्रॉब्लम बढ़ सकता है। तो ऑलवेज प्रीफर वार्म और lightly cooked vegetables and salads.
But जब हम सैलेड्स की बात कर रहे हैं, जो अभी जो सैलेड्स बनाए जाते हैं उनमें ड्रेसिंग की जाती है, चाहे वो ऑलिव ऑयल की हो या किसी की भी, तो that contains a kind of a fat in it, तो कैसे ड्राइनेस बढ़ सकती है?
हाँ, हाँ। हाँ। हाँ, क्योंकि वो सैलेड जो है उसका नेचर ड्राई है, रॉ वेजिटेबल है या रॉ है, जो भी चीज़ रॉ है एक्सेप्ट फ्रूट्स, अगर ये चीज़ें आप रॉ खाते हैं तो it will again produce gases.
हम्म, Okay.
तो अगर आप उसमें ड्रेसिंग डालते हैं तो इट्स इनफ, या तो आप उसके ऊपर काली मिरी का पाउडर डाल दीजिए ताकि ये गैस प्रोड्यूस ना करे, थोड़ा सा अजवाइन डाल दीजिए या तो थोड़ा स्टीम दे दीजिए आप सलाद को, तो it will become very easy to digest also और आपको Wrinkles के प्रॉब्लम नहीं आएँगे।
हम्म, ओके। ये बहुत ही नया पॉइंट आपने बताया था यहाँ पर कि सैलेड्स लेने से Wrinkles ज़्यादा डेवलप होते हैं, तो आई थिंक हमारे व्यूअर्स इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। और क्या ऐसा तरीका है जिससे एंटी एजिंग का इफेक्ट आ सकता है?
एंटी एजिंग इफेक्ट में आप जैसे, अ, जो मैंने वनस्पतियाँ बताई गई है, इसमें एक प्रयोग होता है जिसको हम लोग कहते हैं, अ, गुड़ुची, गोखरू और आंवला, ये तीन वनस्पतियों का पाउडर रेडी आपको मिलता है मार्केट में।
हम्म, हम्म
ये तीनों को मिक्स करके आप अगर रेगुलरली एक चम्मच सुबह और एक चम्मच शाम को लेते हैं तो ये बहुत ही बढ़िया एंटी एजिंग का काम करता है। दूसरा, जैसे आपने Wrinkles की बात की, तो Wrinkles मैंने जैसे बताया ये ड्राइनेस की वजह से होता है।
हम्म
तो आप ऑलवेज कोई अच्छा मॉइस्चराइज़र या ऑलिव ऑयल या आलमंड ऑयल या कोई भी अच्छा विटामिन ई वाला ऑयल जो है उसका रेगुलर फेस मसाज करिए एवरीडे रात को सोने के टाइम पे, या तो मलाई होती है या दूध होता है उसका यूज़ करिए। और इंटरनली एवरीडे एक कप गर्म दूध में एक चम्मच गाय का घी लीजिए,
आई थिंक गाय का घी हम लोग जितनी भी चर्चा करते जा रहे हैं उसकी इतनी सारी जो खूबियां हैं उभर के आ रही हैं, तो it's very essential कि at least once in a day आप गाय का घी उपयोग करें अपने डाइट में।
उपयोग करें। अगर आपको Wrinkles से दूर रहना है या Wrinkles कम करना है तो जैसे मैं मेरे पेशेंट्स को जब एडवाइस करती हूँ और रेगुलरली मतलब फॉरेन में मेरे जितने पेशेंट हैं सब ये प्रयोग कर रहे हैं और इनको with in two three months fifty percent फ़र्क दिखता है Wrinkles में,
ओके, that's really amazing. मतलब ये जान के एकदम अचंभित लगता है कि सिर्फ एक घी अपने डाइट में ऐड करने से, एक सिर्फ एक चम्मच घी अगर आप रोज़ ले लें तो आप कितनी सारी चीज़ों से, कितनी बीमारियों से बच सकते हैं, हम चर्चा को आगे जारी रखेंगे पर एक छोटे से ब्रेक के बाद।
छुटकारा मिल सकता है।
दोस्तों आप भी कहीं मत जाइएगा क्योंकि हमारे पास काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं आपके लिए। हम मिलेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। Welcome back after the break. आज हम बात कर रहे हैं एंटी एजिंग के बारे में, तो चलिए चर्चा को जारी रखते हैं। सुमिता जी, जैसे हम बात कर रहे थे पहले कि आपने एक तरीका बताया कि आप घी लीजिए तो वो आपकी जो एजिंग फैक्टर है उसे कम कर देगा। अब जिसको ऑलरेडी झुर्रियाँ आ चुकी हैं, जिनको एग्जिस्टिंग झुर्रियाँ हैं, उन्हें क्या करना चाहिए
हम्म, हम्म। उन्हें भी ये प्रयोग तो कंटिन्यू करना है, घी और दूध वाला प्रयोग, ताकि और ना हो और प्लस जो है ऑलरेडी वो भी इससे कम हो जाएंगे क्योंकि इसमें natural ल्यूब्रिकेंट आएगा।
ताकि आगे और ना हो?
दूसरा आपको ध्यान देना है, जब आप नहाते हैं तो ज़्यादा ज़ोर से आप अपनी स्किन को खींचिए मत, ज़्यादा ज़ोर से खींचने की वजह से भी उसकी इलास्टिसिटी चली जाती है।
ओके।
जब फेशियल करवाते हैं तो ऑलवेज फेशियल की मूवमेंट्स डाउन टू अप होनी चाहिए।
हम्म
अगर हम रॉन्ग डायरेक्शन में क्रीम्स लगाते हैं या फेशियल्स कराते हैं तो भी हमारी ये सब स्किन लूज होके लाफिंग लाइंस या Wrinkles ये प्रॉब्लम बढ़ सकते हैं।
डेवलप हो जाती हैं।
जब हम नहाते हैं या फेस धोते हैं तो उसके बाद उसको टॉवेल से रगड़ के साफ नहीं करना चाहिए। हो सके उतना नेचुरली उस पानी को आप ड्राई होने देंगे तो natural मॉइस्चर आपकी स्किन पे बना रहेगा और आपको फ्यूचर में Wrinkles नहीं आएंगे। ये चीज़ों का ध्यान दीजिए। दूसरा, जब भी आप हवा में या एसी में या बहुत ठंडी जगह पे जा रहे हैं तो ऑलवेज़ अपने स्किन को मॉइस्चराइज करना मत भूलिए।
हम्म
उसको जितना हो सके उतना ल्यूब्रिकेंट प्रोवाइड करिए इंटरनली और एक्सटर्नली। जब भी आप ठंडे वातावरण में जाते हैं तो ऑलवेज़ आप एक चम्मच एरंड तेल, कैस्टर ऑयल, इंटरनली लेना स्टार्ट करिए।
एरंड तेल,
इससे क्या होगा कि आपकी जॉइंट में भी जो है वो लुब्रिकेशन आएगा, आपको साइनोवियल फ्लूइड ड्राई नहीं होगा, आपको जॉइंट्स पेन या आर्थराइटिस का प्रॉब्लम तो नहीं होगा, साथ में आपकी स्किन में भी बहुत बढ़िया ऑयलिंग रहेगा।
हम्म।
तो ये चीज़ का आप हमेशा ध्यान रखिए। आप जब भी खाना खाते हैं दाल चावल या खिचड़ी, उसमें थोड़ा सा घी या नॉन सॉल्टेड बटर अगर हो तो आप उसका यूज़ कर सकते हैं। यानी
ये तो हम अभी बात कर रहे हैं डाइट के बारे में, फिर भी मैं चाहूँगी कि अगर आप कोई प्रोसीजर या कोई ऐसा पैक बताएँ जिससे जो Wrinkles, एग्जिस्टिंग Wrinkles हैं वो थोड़े कम हो जाएं।
श्योर श्योर, आप इसके अंदर ले सकते हैं पपैया का पल्प।
जी।
जैसे पपैया आपने ले लिया पका हुआ अच्छा से, उसका मैश करके उसका पल्प बना दीजिए। उसमें आधा चम्मच गाय का घी, सफ़ेद तिल की पेस्ट आधा चम्मच और बादाम का तेल पाव चम्मच, इसको अच्छे से मिलाकर आप उसका पैक बना दीजिए।
हम्म।
और जहाँ जहाँ पे भी आपको Wrinkles है वहाँ पे उसको अच्छे से थोड़ा थिक लेयर अप्लाई करके पूरा अच्छी तरह से सूखने तक उसको रखने दीजिए। उसको नेचुरली सूखने दीजिए, हवा में मत सुखाइए।
हम्म।
और बाद में धीरे धीरे उसको सर्कुलर मोशन में निकाल के गर्म पानी से उसको वॉश कर दीजिए। इससे आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा Wrinkles में, क्योंकि ये आपकी स्किन को नरिशमेंट देगा, साथ ही टाइटनिंग इफेक्ट देगा, क्योंकि ये लूज स्किन होने की वजह से Wrinkles आते हैं, तो ये आपकी स्किन को टोन करके टाइटनिंग इफेक्ट देके आपके Wrinkles को निकालेगा।
एक और बात अभी कॉमनली देखी जा रही है, जो यंग लड़कियां होती हैं 23-24 साल की, वो एंटी एजिंग क्रीम्स का काफ़ी ज़्यादा प्रयोग कर रही हैं, क्योंकि लाफिंग लाइंस जो हैं, क्योंकि अगर आप प्रेशर, स्ट्रेस फैक्टर इतना बढ़ गया है कि यंगस्टर्स को भी वो प्रॉब्लम होने लगी है।
हम्म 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 यंगस्टर्स में जैसे बॉडी में हीट बहुत ज़्यादा होती है तो इनको स्वेटिंग ज़्यादा होना या पसीना आना, कॉन्स्टिपेशन, ये प्रॉब्लम बहुत कॉमन होते हैं। तो इसमें हम लोग ऑलवेज रसायन के तौर पे या रिजुविनेशन के तौर पे त्रिफला पाउडर एडवाइस करते हैं, क्योंकि त्रिफला जो है वो तीन चीज़ों का कॉम्बिनेशन है, हरडे, बहड़ा और आंवला।
जी।
ये तीनों भी बहुत ही बढ़िया रसायन Ayurveda में माने गए हैं। और Ayurveda में हम ऐसा कहते हैं कि त्रिफला शोथ मेहग्नि कुष्ठ हंति रसायनी, रसायनी मतलब रिजुवे मतलब कि रिजुविनेशन करती है, दीपनी श्लेष्म पित्तग्नि नाशयद विषम ज्वर, यानी आपका डाइजेशन भी बढ़ाएगी, आपके शरीर में जो एक्स्ट्रा कफ या पित्त या एसिड है उसको निकालेगी, और साथ ही साथ में आपका डाइजेशन इतना अच्छा करेगी, मेटाबॉलिज्म इतना अच्छा करेगी कि आपके बॉडी में कोई भी टॉक्सिन्स नहीं रहेंगे।
हम्म। हम्म।
आप हाँ, और आपके अंदर कहीं पे सूजन है तो वो सूजन भी निकल जाएगी।
टॉक्सिन्स निकाल देती है बाहर।
तो त्रिफला का आप रेगुलर प्रयोग कर सकते हैं अगर आपको एंटी एजिंग इफेक्ट चाहिए या रसायन आपको यूज़ करना है तो त्रिफला बहुत ही अच्छा है। दूसरा अश्वगंधा, जो आपने बहुत सुना होगा, एंटीऑक्सीडेंट का फुल प्रॉपर्टी है इसमें।
जी। अ, सुमिता जी, ये तो बात हो गई कि आपको अपना डाइट कंट्रोल करना चाहिए, आपको एक प्रॉपर Lifestyle को फॉलो करना चाहिए।
अब कई ऐसी लेडीज़ होती हैं या कई ऐसे पेशेंट्स आते हैं हमारे पास जो 40 साल के हैं या 45 साल के हैं और उनका प्रॉब्लम होता है कि आंखों के आसपास काफ़ी सारी झुर्रियाँ आ जाती हैं या लाफिंग लाइंस जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा डीपन हो जाती हैं, तो इन्हें आप क्या सजेस्ट करेंगी?
Ayurveda में 108 ऐसे एनर्जी पॉइंट्स बताए गए हैं जिनको हम मर्म पॉइंट्स कहते हैं और इन ट्रीटमेंट को हम मर्म चिकित्सा कहते हैं।
हम्म, हम्म।
अगर इन मर्म को प्रॉपरली प्रेशर दे के प्रॉपरली यूज़ किया जाए तो आप कोई भी प्रॉब्लम्स में मिरेकुलस रिजल्ट पा सकते हैं।
हम्म, हम्म। जी।
जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपको आईज़ के आजू बाजू या यहाँ पे wrinkles है तो सिंपल जब सुबह हम कोई भी क्रीम लगाते हैं या मॉइस्चराइज़र लगाते हैं, उसकी जगह पर आप आलमंड ऑयल या कोई विटामिन ई का ऑयल या चंदन का ऑयल इसको ले लीजिए, अपने फिंगर टिप्स पे लगा लीजिए।
जी।
एक मर्म पॉइंट है यहाँ पे और दूसरा मर्म पॉइंट है यहाँ पे, आपके टेम्पोरल रीजन में एकदम मिडल में।
टेम्पोरल रीजन में।
ये दोनों पॉइंट आपको बराबर याद रखने हैं क्योंकि इसको अगर प्रॉपरली हम प्रेस करते हैं तो आपकी स्किन को टाइटनिंग इफेक्ट मिलेगा।
हम्म, हम्म।
और आपकी उंगलियों में तेल लगा के या कोई भी क्रीम या मॉइस्चराइज़र लगा के आपको फर्स्ट यहाँ मर्म पॉइंट प्रेस करना है और ये क्रीम वाला हाथ नीचे लेते हुए ऊपर आके वापस वो पॉइंट प्रेस करना है। फेशियल वाली ही मूवमेंट्स करनी है, पर सिर्फ आपको पॉइंट प्रेस करना बराबर ध्यान में देना है।
हम्म, हम्म। तो ये एक टेक्निक है।
ओके? हाँ, तो इसी तरह से आपको ऊपर से लेके नीचे तक जाना है और वापस ये पॉइंट प्रेस करना है। बस ये सिंपल टेक्निक आप एवरीडे अगर रेगुलर यूज़ करते हैं तो आप देखेंगे कि आपके Wrinkles धीरे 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 कम होना शुरू हो जाएंगे।
आई थिंक आपने बहुत ही अच्छे तरीके से बताया कि सिर्फ दो पॉइंट्स हैं जिन्हें स्टिमुलेट करने से आप हमेशा से यंग दिख सकते हैं। You can look young forever. The आज का जो चैट था, जो आज का डिस्कशन था, काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग था। Thank you very much for that.
Thank you.
दोस्तों, अगर आपके चेहरे पे चंद लकीरें आ गई हैं तो वो आपको बदसूरत नहीं दिखाएंगी, क्योंकि you have to always age gracefully. मेरा तो बस यही मानना है कि आप natural products का ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कीजिए, अच्छा डाइट लीजिए। दोस्तों, इस समय वक्त हो चला है आपको कहने का गुड बाय। हम मिलेंगे हमारे अगले एपिसोड में। तब तक हमारा मंत्रा याद रखें, सावधान रहें, सुंदर रहें।